BCCI के मदद से dengers प्लेयर फिर से RCB में वापस आए। क्या है न्यूज़ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखें और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को Like,Share और मोस्ट इम्पोर्टेंटली चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आईपीएल के पुराने जो आठ टीम हैं अपने रिटर्न प्लेयर का लिस्ट जारी कर चुका है और दो नए टीम ऐड हुए हैं। RCB के बात करूँ तो RCB ने तीन प्लेयर को रिटेन किया है। एक है विराट कोहली, दूसरे नंबर पे है ग्लेन मैक्सवेल और तीसरे नंबर पे है मोहम्मद सिराज। लेकिन RCB को इतने साल जो खिलाड़ी जीता जिताते आए हैं वो है ab de Villiers. AB de Villiers को रिटर्न नहीं किया है RCB ने, क्योंकि ab de Villiers ने कुछ ही दिन पहले एक वीडियो अपलोड करके जारी कर दिया था, वो ऑल फॉर्म्स ऑफ क्रिकेट से संन्यास ले रहा है। RCB फैन के लिए वो दिन बहुत ही दुखदायक दिन था, लेकिन फिर से RCB फैन के लिए एक आनंद भर भरा न्यूज़ आ रही है। इशारे इशारों और इशारों से RCB का हेड कोच संजय बांगर ने बोल दिया है, ab de Villiers जैसे बैट्समैन को बैटिंग कोच के पद के लिए बहुत अच्छा और लाभदायक होगा। तो सूत्रों के अनुसार से जो खबर निकल के आ रही है उसी हिसाब से देखा जाए तो 99% चांस है इस साल ab de Villiers प्लेयर के तौर से नहीं, कोच के तौर से, बैटिंग कोच के रोल से RCB में ज्वाइन हो सकता है। आप लोगों को क्या लगता है कमेंट करके बताइए।